जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग? बच्चों आज आपके लिए लेके आए हैं aromaticity in nonbenzenoids. तो बच्चों आइए जानते हैं कैसे निकालते हैं नॉन बेंजीनॉइड कंपाउंड में aromatic character. A compound which consists of one or more rings fused but with none of the benzene ring is known as non-benzenoid. कोई भी ऐसा कंपाउंड जिसके अंदर एक या एक से ज़्यादा रिंग आपस में जुड़ी रहती हैं लेकिन उन रिंग में से कोई भी रिंग बेंजीन की नहीं होनी चाहिए, तो ऐसा कंपाउंड कहलाता है नॉन बेंजीनॉइड। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने जाना कि कोई भी ऐसा कंपाउंड जिसके अंदर एक से ज़्यादा रिंग आपस में जुड़ी रहती है लेकिन उनमें से कोई भी बेंजीन रिंग नहीं होनी चाहिए, ऐसे कंपाउंड कहलाते हैं हमारे नॉन बेंजीनॉइड। तो इनमें से आपको पहचानना है कि कौन सा आपका बेंजीनॉइड होगा और कौन सा आपका नॉन बेंजीनॉइड। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो रिंग तो फ्यूज है लेकिन दोनों रिंग कैसी हैं, बेंजीन की रिंग है, तो ये स्ट्रक्चर कैसा होगा, बेंजीनॉइड आप इसको बोल सकते हैं। यहाँ पे देखिए इस कंपाउंड के अंदर रिंग तो एक ही है लेकिन ये रिंग बेंजीन की नहीं है, तो इसको आप बोल सकते हैं नॉन बेंजीनॉइड हाइड्रोकार्बन और स्ट्रक्चर। यहाँ पे देखिए इस कंपाउंड के अंदर भी बेंजीन, ये रिंग जो है बेंजीन नहीं है, तो ये भी नॉन बेंजीनॉइड में जाएगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी बेंजीन रिंग नहीं है, तो ये भी नॉन बेंजीनॉइड स्ट्रक्चर होगा। यहाँ पर देखिए ये कंपाउंड के अंदर दो रिंग फ्यूज हैं लेकिन ये वाली रिंग जो है बेंजीन की है, तो ये बेंजीनॉइड स्ट्रक्चर होगा। यहाँ पे देखिए दो रिंग जुड़ी तो हैं लेकिन उनमें से कोई भी रिंग बेंजीन की नहीं है, तो ये हमारा नॉन बेंजीनॉइड। तो आप नॉन बेंजीनॉइड को कैसे डिफाइन करेंगे? कोई भी ऐसा कंपाउंड जिसके अंदर एक या एक से ज़्यादा रिंग आपस में जुड़ी होती है लेकिन वो रिंग बेंजीन रिंग नहीं होनी चाहिए, तो वो कंपाउंड कहलाएगा नॉन बेंजीनॉइड। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो स्ट्रक्चर है ये हमारे नॉन बेंजीनॉइड के अंडर आते हैं। There are certain non-benzenoids which do not obey Huckel's rule but still they are aromatic. Example pyridine, furan, azulene, tropolone, thiazine. बच्चों ऐसे बहुत सारे नॉन बेंजीनॉइड स्ट्रक्चर होते हैं जिनके अंदर एरोमेटिसिटी निकालने के लिए हकल रूल नहीं लग पाता है। एग्जाम्पल रहेंगे एजुलीन, ट्रोपोलोन, थायाजीन। पिरिडीन और फ्यूरान नॉन बेंजीनॉइड तो हैं लेकिन इनमें हकल रूल लग जाता है।
Aromaticity of nonbenzenoids can be explained by Huckel's and Craig's rule. ध्यान रखिएगा, नॉन बेंजीनोइड स्ट्रक्चर्स के अंदर एरोमेटिसिटी निकालने के लिए दो रूल लगाए जाते हैं, एक हमारा हक्कल का रूल होता है और दूसरा हमारा क्रैग का होता है। Huckel's rule, that is four n plus two pi rule, can not be apply to all organic compounds. It is not applicable in bicyclic and polycyclic compounds और हाइड्रोकार्बन्स। ध्यान रखिएगा, Huckel rule four n plus two pi electron का रूल जो होता है वो सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड में नहीं लग पाता है। हक्कल रूल बाईसाइक्लिक और पॉलीसाइक्लिक हाइड्रोकार्बन में फेल हो जाता है, वहां पर ये एप्लीकेबल नहीं होता है, रिजल्ट सही नहीं आते हैं जी। Craig's rule is applied to those bicyclic or polycyclic nonbenzenoids which have C2 axis of symmetry. ध्यान रखिएगा कि जो जिन कंपाउंड के अंदर आपका हकल रूल फेल हो रहा है, ऐसे bicyclic polycyclic nonbenzenoid compound में क्रैग रूल लगता है। लेकिन कंडीशन ये है कि वो बाईसाइक्लिक पॉलीसाइक्लिक जो आपका नॉन बेंजीनोइड स्ट्रक्चर है उसके अंदर C two axis of symmetry का होना जरूरी है। अब यहाँ पे एक सवाल आपके मन में आ रहा होगा कि सर ये C two axis of symmetry क्या होती है, कैसे होती है? तो मैं आपको यहाँ पे एक सिंपल से एग्जांपल से डिफाइन करता हूँ कि C two axis of symmetry का मतलब है क्या। यहाँ पे हम लोग एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, इस एग्जाम्पल से मैं आपको सिमेट्री डिफाइन करता हूँ। आइए, सिमेट्री, मॉलिक्यूलर सिमेट्री का मतलब होता है कि कोई भी इमेजिनरी वर्क अगर आप किसी मॉलिक्यूल पे कर रहे हैं, कोई भी ऐसा इमेजिनरी वर्क जिसको पूरा करने के बाद आपका स्ट्रक्चर उसी फॉर्म में आ जाए, वही आइडेंटिकल फॉर्म हो जैसा कि स्टार्टिंग में था। अब ये यहाँ पे हेडलाइनर है, हाईलाइटर, आप देख रहे हैं कि ये इस फॉर्म में रखा हुआ है। अब मैं यहाँ पे इसमें यह इधर से राइट से एक छेद करता हूँ और एक एक्सिस करके यहाँ से एक एक्सिस डाल देता हूँ, इसके अंदर छेद करके एक तार डाल देता हूँ, आप समझ रहे हैं, और उस तार से इसको घुमाता हूँ। तो यहाँ पे थोड़ा समझना होगा कि एक रोटेशन बच्चों ये वाला जो है ये 90 का होगा, अगर ये यहाँ से आके यहाँ पर रुकता है तो ये 90 हुआ, क्लियर हुआ, और फिर यहाँ पे रुका तो कितना हो गया टोटल यहाँ पे रोटेशन 180 हो गया। तो मैं इसको यहाँ से एक रोटेशन जो है वो 180 का लूंगा, एक बार में 180 घुमाऊंगा, तो ये 180 घूमने के बाद इस फॉर्म में आ जाएगा। तो मैंने पूछा आपसे कि मैंने रोटेशन कराया इसको इस एक्सिस के थ्रू, तो क्या ये ओरिजिनल फॉर्म में आ गया है, क्या ये पहले वाली फॉर्म में आ गया है? तो आंसर है नहीं। फिर मैंने इसको दोबारा घुमाया, तो दूसरी बार इस एक्सिस के थ्रू यहाँ से जो आपने छेद डाला था, दूसरी बार घुमाने के बाद ये इस फॉर्म में आ जाता है, क्लियर है। तो दोबारा जब घुमाने के बाद ये अपनी ओरिजिनल फॉर्म में आ जाता है, तो ये जो आपका एक्शन था जिस एक्सिस के थ्रू आपने घुमाया है, ये कहलाएगा एक्सिस ऑफ सिमेट्री। फिर से देखिए, कोई भी कंपाउंड जिसके अंदर आप कोई भी इमेजिनरी एक्सिस डाल के अगर उसको घुमाते हैं और घुमाने के बाद वो ओरिजिनल फॉर्म में पहुंच जाता है दो रोटेशन के बाद, तो वो कहलाएगा C two axis of symmetry. ये इसकी यहाँ पे समझ लीजिए ओरिजिनल फॉर्म है, यहाँ से आपने छेद किया, तार को ऐसे निकाला और आप इसको घुमा रहे हैं ऐसे करके, तो ये रोटेशन हुआ आपका एक और ये रोटेशन हुआ आपका सेकंड रोटेशन। देखिए ओरिजिनल फॉर्म आ गई है, तो क्या बोलेंगे, क्या इसके अंदर सिमेट्री है? हाँ, इस के अंदर सिमेट्री है। सर कौन सी सिमेट्री है? C two axis of symmetry. तो Craig rule केवल उन्हीं बाईसाइक्लिक या polycyclic nonbenzenoid में लग सकता है जी जिनके अंदर C two axis of symmetry हो। तो क्या अब क्लियर हुआ, Craig rule केवल उन्हीं बाईसाइक्लिक या polycyclic nonbenzenoid compounds में अप्लाई होता है जिनके अंदर C two axis of symmetry होती है। आइए जानते हैं क्रेग रूल्स के लिए कंडीशन क्या-क्या होती है। It is meant for those hydrocarbons which have two or more rings fused but not with benzene ring. आपको ध्यान रखना है कि ये आपका बाईसाइक्लिक या polycyclic कंपाउंड्स के लिए लगता है जहाँ पे एक या एक से ज़्यादा रिंग आपस में जुड़ी होती है, लेकिन उन कम रिंग के अंदर एक भी रिंग बेंजीन रिंग नहीं होनी चाहिए। दूसरी कंडीशन ये है बच्चों की जो आपका हाइड्रोकार्बन या मॉलिक्यूल या स्ट्रक्चर आपको दिया हुआ है इसके अंदर C two axis of symmetry होनी चाहिए। Follow n minus one rule where n is equal to number of double bonds. ध्यान रखिएगा आपके हाइड्रोकार्बन के अंदर आपको जो भी स्ट्रक्चर दिया हुआ है नॉन बेंजीनोइड स्ट्रक्चर, उसके अंदर आपको n minus one rule लगाना है जहां पे n आपका नंबर ऑफ बॉन्ड दिखाएगा। अब यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि n minus one rule लगाने के बाद आपकी जो वैल्यू आएगी वो दो तरह की आएगी। अगर आपकी n minus one value odd number आता है तब आपका structure non benzenoid structure non aromatic होगा, लेकिन अगर n minus one की वैल्यू इवन आ जाती है लाइक टू फोर सिक्स, तो वो स्ट्रक्चर वो नॉन बेंजीनोइड हाइड्रोकार्बन एरोमेटिक होगा जी। आइए एग्जाम्पल से क्लियर करते हैं हम। तो देखिए जो स्ट्रक्चर हमने लिया हुआ है उसका नाम एजुलीन होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो रिंग है ये सेवन मेंबर्ड है, इसके साथ में एक दूसरी रिंग फ्यूज है वो फाइव मेंबर्ड रिंग है। इस सेवन मेंबर और फाइव मेंबर रिंग दोनों रिंग के अंदर बाईसाइक्लिक कंपाउंड के अंदर एक भी रिंग बेंजीन रिंग नहीं है, तो ये कंपाउंड कहलाएगा, ये स्ट्रक्चर कहलाएगा नॉन बेंजीनोइड। क्या ये आपको क्लियर है? तो एजुलीन जो है हमारा ये नॉन बेंजीनोइड का एग्जाम्पल है। अब आपको यहाँ पे वो जो तीन कंडीशन आपने पढ़ी हैं कि आप वहाँ पे Craig's rule कैसे लगाते हैं, आइए उसको एक एक करके लगाते हैं।
देखिए स्ट्रक्चर कैसा है, आपने कहा नॉन बेंजीनोइड है। उसके बाद आपको देखना होता है कि आपके स्ट्रक्चर के अंदर क्या C two axis of symmetry है। तो बच्चों यहाँ पे C two axis of symmetry निकालना बहुत आसान है। उसके लिए आपको स्ट्रक्चर के अंदर कोई इमेजिनरी एक्सिस माननी पड़ती है। तो देखिए मैं यहाँ पे एक ऐसी इमेजिनरी एक्सिस यहाँ से डाल रहा हूँ, क्लियर है। एक तरीका तो बच्चों यहाँ से है डालने का, और उसके बाद आप इसको घुमा सकते हैं। दो बार आपको घुमाना है और दोनों बार घुमाने के बाद ये ओरिजिनल फॉर्म में अगर आ जाता है इसी फॉर्म में, या फिर आपको आइडेंटिकल फॉर्म मिल जाती है, तो वो कहलाएगी आप C two axis of symmetry. दूसरा तरीका ये है कि आप यहाँ पर भी एक इमेजिनरी एक्सिस डाल सकते हैं और इस स्ट्रक्चर को, मॉलिक्यूल को आप यहाँ से भी घुमा सकते हैं। तो सिंपली अगर मैं कहूँ कि इसके अंदर ये पॉसिबल है तो आंसर होगा हाँ, इसके अंदर C two axis of symmetry है। यहाँ से भी डाल सकते हैं ऐसे एक्सिस और ऊपर से भी डाल सकते हैं। दो बार घुमा के जो आपको फॉर्म मिलेगी, स्ट्रक्चर मिलेगी, वो ओरिजिनल के आइडेंटिकल होगी। तो दो चीज़ें आपकी हो गई हैं, given structure, given compound, given example आपका नॉन बेंजीनोइड है, हाँ जी है, और दूसरा इसके अंदर C two axis of symmetry भी है। अब बचता है आपका तीसरा रूल जो है एन माइनस वन रूल। तो यहाँ पर आपको देखना है कि इसके अंदर कितने नंबर ऑफ डबल बॉन्ड हैं, तो आप काउंट कर सकते हो। सर यहाँ पे एन का वैल्यू पाँच आ रहा है, क्या ये क्लियर है आपको? One two three four five, हाँ इसके अंदर पाँच डबल बॉन्ड है तो एन का वैल्यू पाँच होगा जी। अब अगर आप यहाँ पे एन माइनस वन में एन का वैल्यू रखते हैं तो फाइव माइनस वन फोर आएगा, और जो चार नंबर आया है ये इवन नंबर होता है। इसका मतलब जो आपका एजुलीन है वो कैसा होगा जी? बिल्कुल सही जवाब, ये आपका एजुलीन एरोमेटिक होगा। क्या ये क्लियर है? तो Craig's rule लगाने की तीन कंडीशन है जो हमने लगाया है। अभी भी कुछ लोगों को क्लियर नहीं हुआ होगा तो मैं एग्जांपल अगला लेता हूं, होपफुली आपको क्लियर होगा। तो आइए अगला एग्जांपल लेते हैं हम लोग Craig's rule के लिए, नॉन बेंजीनोइड के लिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अगला एग्जांपल जो है पेंटालीन है, इसके अंदर भी दो रिंग आपस में फ्यूज हुई हैं, दोनों रिंग में से कोई भी रिंग बेंजीन रिंग नहीं है, तो स्ट्रक्चर कैसा होगा? बेंजीनोइड और नॉन बेंजीनोइड। बिल्कुल सही जवाब आपका, ये है हमारा नॉन बेंजीनोइड। तो पहली कंडीशन पूरी हो गई जी, कोई भी स्ट्रक्चर या कंपाउंड आप ले रहे हैं Craig's rule के लिए तो वो नॉन बेंजीनोइड होना चाहिए। हाँ, पेंटालीन हमारा नॉन बेंजीनोइड है। फिर उसके बाद बात करते हैं कि क्या इसके अंदर C two axis of symmetry है। तो सर यहाँ पे दो तरीके हैं, या तो आप यहाँ से ऐसे एक एक्सिस डाल लीजिए, क्लियर है आपको, from the centre of the molecule, या फिर आप यहाँ से भी एक इमेजिनरी एक्सिस ले सकते हैं, मान सकते हैं, और आप मॉलिक्यूल को चाहे क्लॉकवाइज घुमाइए या एंटी क्लॉकवाइज घुमाइए, आपका मन है जी, आपकी फ्रीडम है, आपको आज़ादी है।
तो दोनों तरीके से दो रोटेशन करने के बाद आपकी जो फॉर्म आएगी, जो आपका स्ट्रक्चर होगा, that will be identical to the original form. Original form के जैसा होगा, बिल्कुल हूबहू होगा, सेम होगा। तो ये कहलाएगी आप C two axis of symmetry. तो इसके अंदर दो कंडीशन पूरी हो गई है, इस नॉन कंपाउंड और स्ट्रक्चर जो है वो नॉन बेंजीनोइड है और साथ के साथ उसके अंदर C two axis of symmetry भी प्रेजेंट है। अब बचती है तीसरी condition, N minus one rule की क्या वैल्यू आती है। तो पहले ये तो बताइए कि यहाँ पे कितने डबल बॉन्ड हैं, how many number of double bond. तो नंबर क्या है जी डबल बॉन्ड का, तो आंसर है फोर। यहाँ पे एन का वैल्यू फोर होगा। तो देखिए पहला स्ट्रक्चर नॉन बेंजीनोइड हो गया, फिर उसके बाद हमने यहाँ पे निकाला कि इसके अंदर C two axis of symmetry है, हाँ जी है, एन का वैल्यू फोर हुआ जी, बिल्कुल हुआ। अब यहाँ पे आपको देखना है कि एन माइनस वन का वैल्यू हो गया है थ्री, बिल्कुल सही है, समझ में आया आपको जी कैसे हुआ। और ये वैल्यू ओड है, और अगर ये वैल्यू ओड आ रही है तो बताइए पेंटालीन कैसा होगा जी, सोचिए सोचिए, ओड वैल्यू आ रही है, बिल्कुल सही जवाब, पेंटालीन आपका नॉन एरोमेटिक होगा। तो देखिए एजुलीन आपने निकाला एरोमेटिक, पेंटालीन आपने निकाला नॉन एरोमेटिक, किससे, Craig's rule से, क्योंकि ये है हमारा nonbenzenoid C two axis of symmetry के साथ। अगला लेते हैं जी हेप्टालीन, आपके सामने लिखा हुआ है, दो रिंग फ्यूज है, हाँ रिंग है। तो मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या इसका स्ट्रक्चर का नेचर कैसा है, is it benzenoid और नॉट। तो आंसर है बेंजीनोइड नहीं है, ये नॉन बेंजीनोइड है, क्योंकि दोनों रिंग में से एक भी रिंग बेंजीन की नहीं है। तो ये हेप्टालीन कैसा हुआ, नॉन बेंजीनोइड हुआ। फिर आपको देखना है कि क्या इसके अंदर C two axis of symmetry है। तो आइए देखते हैं सर, मैं यहाँ से एक इमेजिनरी एक्सिस ले लेता हूँ, मान लेता हूँ और मॉलिक्यूल को घुमाता हूँ। तो घुमाने के बाद दो रोटेशन के बाद ये उसी फॉर्म में चला जाएगा जो ओरिजिनल स्ट्रक्चर की थी। तो यहाँ पे इसके अंदर नॉन बेंजीनोइड स्ट्रक्चर है, नॉन बेंजीनोइड के अंदर C two axis of symmetry है, दो कंडीशन पूरी हो चुकी है, तीसरी कंडीशन चेक हमें करनी है। एन माइनस वन का वैल्यू आपको देखना है, एन बोले तो नंबर ऑफ डबल बॉन्ड कितने हैं जी, तो आप गिन सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे सिक्स है, एन का वैल्यू सिक्स होगा। सर सिक्स क्यों है, क्योंकि यहाँ पे डबल बॉन्ड का वैल्यू छः है। क्लियर है आपको? तो एन is equal to six हो गया, हमने एन माइनस वन में वैल्यू रखा तो आंसर आया फाइव। आप देख सकते हैं भाई कि जो फाइव आया है that is odd number, ये ओड नंबर है, और अगर ओड आती है तो आप ही बता दो हेप्टालीन कैसा होगा। सर हेप्टालीन इज, हाँ जी बताइए, हेप्टालीन इज नॉन एरोमेटिक, ये नॉन एरोमेटिक होगा। तो क्या ये आपको क्लियर है? किसी भी नॉन बेंजीनोइड के अंदर जिसके अंदर C two axis of symmetry है उसके अंदर आप केवल Craig's rule के थ्रू ही निकाल सकते हैं एरोमेटिसिटी, Huckel rule नहीं लगता है, आपको ध्यान रखना है।
क्लियर हुआ आपको? तो आप पहचान सकते हैं ये तीन कंडीशन। पहला कि आपको देखना है कि गिवन स्ट्रक्चर नॉन बेंजीनोइड है कि नहीं है। अगर वो नॉन बेंजीनोइड है तो दूसरी कंडीशन आपको देखनी है। दूसरी क्या होगी, उसके अंदर C two axis of symmetry होनी चाहिए। और तीसरा आपको देखना है मस्ट कंडीशन कि एन माइनस वन का वैल्यू क्या आ रहा है। अगर इवन आएगा तो that non benzenoid will be aromatic, और अगर ओड आएगा तो वो नॉन एरोमेटिक होगा। क्या ये आपको क्लियर है? तो उम्मीद है आज के बाद कभी भी आपको Craig's rule परेशान नहीं करेगा। Thanks for watching. जय हिंद बच्चों।